नमस्ते, welcome to my channel livelifehealthyandbeautifully. ये मेरी फ़र्स्ट रेसिपी है, इसलिए इसकी शुरुआत मैं एक स्वीट डिश से करना चाहती हूँ। तो उसमें आज मैं बना रही हूँ गाजर का हलवा। गाजर का हलवा सभी को बहुत पसंद होता है। गाजर का हलवा बनाने के बहुत सारे तरीके हैं। मैं जो तरीका आज यहाँ दिखा रही हूँ उससे हलवा बहुत ही जल्दी बन जाता है। मुझे हलवा जल्दी बनाना था क्योंकि मेरी बेटी जल्दी से हलवा खाने के लिए ज़िद कर रही थी। तो चलिए हलवा बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए पहले गाजर को हम धोकर छील लेंगे। छीलने के बाद गाजर को कद्दूकस कर लें। अब कद्दू कद्दूकस की हुई गाजर को हम कुकर में डाल लेंगे और इसमें एक कप दूध डालकर इसमें हम चार से पाँच सीटियाँ लगवा लेंगे। इससे जो गाजर है बहुत जल्दी पक जाती है। ये देखिए, गाजर हमारी सॉफ्ट हो चुकी है। अब हम इसे दूध में डालकर थोड़ी देर के लिए और पका लेंगे। इस दूध को मैंने पहले धीमी आंच पर रिड्यूस कर लिया था। हलवे को धीमी आंच पर पकाना है। हलवे को बीच-बीच में चम्मच से हिलाते रहें। अभी हलवे को पकते हुए पंद्रह बीस मिनट हो चुके हैं और देखिए इसका दूध भी जो है सूख गया है। अब हम इसे घी डालकर भून लेंगे। आप अपनी आवश्यकता अनुसार घी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर बहुत ही कम घी का यूज़ कर रही हूँ। हलवे को लगातार चम्मच से चलाते हुए भून लें। अब आप इसमें चीनी डाल दें। मैं यहाँ पर पाउडर शुगर यूज़ कर रही हूँ। चीनी को अच्छी तरह से मिला लेंगे। चीनी मिलाने के बाद दस से पंद्रह मिनट तक हमें इसे और भूनना है और इसके बाद अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग आप ड्राई फ्रूट इसमें डाल लें। हलवा तैयार है। तो वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ। लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.